सभी लोग इसको नोट करने के बाद इसको समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। इतना लिख लो। अब देखो जो मैं समझाने जा रहा हूं बहुत ध्यान से समझिएगा। अभी तक जब हम लोग कैलकुलेशन करते थे तो सेंसेक्स 2001 अप्लाई हो रहा था, 2011 का कोई सेंसेक्स था ही नहीं। अब प्रॉब्लम कहां से आ गई कि दोनों सेंसेक्स आ गए, है कि नहीं। तो ध्यान रखो, अगर आप ये हमारा जो ईयर स्टार्ट होता है कब से स्टार्ट होता है, फर्स्ट अप्रैल से, और खत्म कब होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च को। अब आपको ध्यान रखना है नाइन्थ मंथ आपका कौन सा होता है, ये क्या है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब और मार्च। आराम से पूरा ये डायग्राम आप पहले बना लो, फिर मैं आप सबको समझाने का प्रयास कर रहा हूं। देखो यहां से लेके यहां तक की जब आप बात करते हो, यहां पर सेंसेक्स अप्लीकेबल है 2001। फिर यहां से लेके यहां तक ये बात कितने महीने की कर रहा है, पांच महीने की कर रहा है। फिर सात महीने की बात यहां पर हो रही है। यहां पर जो सेंसेक्स अप्लीकेबल है वो कौन सा है, 2011। यहां पर जो सेंसेक्स अप्लीकेबल है कौन सा है, 2011। यहां पर पांच महीने, तो ध्यान रखो अब जितने भी हमारे कैलकुलेशन होंगे आरएफए के, तो उसमें आपको दोनों सेंसेक्स को यूटिलाइज करना है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे कि पांच महीने यहां से लेके यहां तक जो होंगे आपके अप्रैल से लेके अगस्त तक के, वो किसके होंगे, सेंसेक्स 2001 अप्लीकेबल होगा। उसके बाद आपका सेंसेक्स 2011 अप्लीकेबल होगा। इन्हीं बात को आपको ध्यान रखना है किसमें, आरएफए में, ठीक है। तो आइए इसी के साथ मैं आपको बता रहा हूं क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन को सॉल्व करते समय आप ध्यान रखोगे, ठीक है। तो देखना अब जो सैलरी की मीनिंग कैलकुलेट हो रही थी, सैलरी की मीनिंग प्लस परसेंटेज, सैलरी की meaning plus percentage into month भी कैलकुलेट किया जाएगा। ध्यान रखना आपको इसमें मंथ का भी कैलकुलेशन होगा, ठीक है। आ जाते हैं हम लोग वापस।
अच्छा, इस बार टीचरों की बहुत पढ़ने का रिक्वायरमेंट है। चलिए, उस दिन मैंने अपने गुरुजी से इसको क्लियर किया, बट इसका हमको सेटिस्फैक्ट्री आंसर मिल नहीं पाया था, तो मैंने इसको खुद से सॉल्व किया। आज प्रोविजन फिर से पढ़ा तो समझ में आया कि प्रोविजन में काफी हद तक चेंजेस आ गए हैं, ठीक है। तो आइए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर नाइन हम लोग पढ़ते हैं। मिस्टर एक्स हैं, तीन लाख चालीस हजार का बेसिक सैलरी है इनका, कमीशन चौबीस हजार का है, दस हजार रुपए बोनस पाते हैं ये, यूनिफॉर्म अलाउंस छह हजार का जिसका साठ परसेंट ये खर्च कर देते हैं, चालीस परसेंट बचा के टैक्सेबल करा ले रही है, और ट्रांसपोर्ट अलाउंस बाईस हजार आठ सौ का है। इस तरह से अगर आप इनकी टोटल सैलरी का कैलकुलेशन करते हैं तो आ रहा है three lakh ninety nine thousand two hundred. तो सबसे पहले आप सैलरी की मीनिंग क्वेश्चन नंबर नाइन में लिखने का प्रयास कर लीजिए, लिख लीजिए, ठीक है। वीडियो देखते रहिए और बताइए क्या वीडियो क्वालिटी पहले से गिर गई है। जैसा कि हमारा भी कोचिंग बेसमेंट में था तो ऊपर हम लोग आ गए हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा इसकी वजह से बहुत ज़्यादा अब दूसरे कोचिंग के साथ हैं हम लोग, जैसे शिवगंगा इंस्टीट्यूट है एक, तो हमारे मित्र हैं, उनके साथ हम लोग अब आ गए हैं। तो दोनों लोग को सोच समझ के चलाना पड़ता है, ठीक है, जिसके वजह से कुछ क्लासेस डिस्टर्ब हो जा रही हैं। तो आप बिल्कुल परेशान नहीं हो, आपको लेट आंसर मिल सकता है, लेकिन आपको आपके समय से पहले सभी चीजें मिल जाएँगी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, थोड़ा हमारा भी सहयोग बनाए रखें और अपने आप को अपना कॉपरेशन कोऑर्डिनेशन बनाए रखें, ठीक है। इसमें हाइपर होने का कोई जरूरत नहीं, और हाइपर होके आप अपनी भी इफिशियंसी खराब करेंगे और हमारी भी इफिशियंसी खराब करेंगे, ठीक है। आ जाइए, देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर केस नंबर वन की। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे केस नंबर वन का। तो आ जाए सभी लोग केस नंबर वन पर। सभी को पता हो गया है कि सैलरी की मीनिंग क्या है, three lakh ninety nine two thousand आ गया, सैलरी की मीनिंग हमने लिखा दी, ठीक। अब यहां पर देखिए सैलरी, सैलरी वो क्या बोला है, पहले केस में अगर आप पढ़ो लिखता है rent free accommodation flat is provided in place where the population more than forty lakh, चालीस के ऊपर की पॉपुलेशन है। हमने अभी आपको बताया कि जब आप देखोगे तो यहां पांच महीने में सेंसेक्स आपका दो हज़ार एक का, फिर सात महीने में दो हज़ार ग्यारह का सेंसेक्स लगाओगे। हमने अभी बताया सैलरी।
फिर 15% पुराना प्रोविजन 2001 में 40 लाख के ऊपर, 25 के ऊपर का पॉपुलेशन था, 15% ऑफ सैलरी था, तो 15% आ गया। फिर 5 महीने का फाइव बाई ट्वेल्व कर लिया आप, कितना आ गया हमारा 24,950, कितना आ गया हमारा 24,950। फिर three lakh ninety nine thousand two hundred, फिर 2011 का सेंसेक्स लगा रहे हो आप, 40 लाख के ऊपर का वैल्यू चेक करोगे कितना है, 10% ऑफ सैलरी है, इंटू सेवन बाई सात महीने के लिए सेवन बाई ट्वेल्व है, तो यार तेईस हजार दो सौ सत्तासी। इन दोनों प्रोविजन को जब आप उठा के ऐड कर दे रहे हो तो अड़तालीस हजार दो सौ सैंतीस रुपए का प्रोविजन में आपका रेंट फ्री एकोमोडेशन का आंसर आ रहा है। ठीक है, तो आपको पहले जैसे करे तो उस तरह नहीं करना है, अब आपको सोल्यूशन को इस तरह करना है। आज 5 महीने के लिए सेंसेक्स 2001 लग रहा है, 7 महीने के लिए सेंसेक्स 2011 लग रहा है। ठीक है, तो मैंने जब आपको पढ़ा रखा है, दोनों प्रोविजन अपलोड है, कायदे से मैंने आपको पढ़ा भी दिया है, गलत हो गया कोई बात नहीं, मैं आपको फिर से बता रहा हूं, क्योंकि बिना उस गलत को पढ़े आप ये सही कर भी नहीं पाओगे। ठीक है, तो इसको आपको ध्यान रखना है। Three lakh ninety nine two thousand two hundred का 15% आपको मैंने पढ़ा रखा है, old provision into five by twelve, फिर ये नए प्रोविजन के अकॉर्डिंग, और दोनों उठा के ऐड कर दोगे ये आ जाएगा। ठीक है बेटा, और अभी तक यूट्यूब पर भी इसका कोई सोल्यूशन है नहीं, ये पहला सोल्यूशन है, अपने तरफ से आपको ये दिया जा रहा है। अभी ये जो अमेंडमेंट नया आपका आया है सिक्सटी फिफ्थ एडिशन का, ठीक है, ध्यान रखोगे आप इसमें। आ जाएंगे हम लोग, फिर बात करेंगे केस नंबर 2 पर। यहां पर पॉपुलेशन क्या है जरा चेक कर लीजिए आप। यहां पर population more than 15 lakh but not exceeding 25 lakh. ठीक है, तो ध्यान रखेंगे आप 25 के ऊपर नहीं। पहले प्रोविजन क्या था, सैलरी का 10% कितने महीने के लिए, 5 महीने के लिए। अभी का प्रोविजन 11 वाला क्या है, सैलरी का 7.5% कितने महीने के लिए, 7। ठीक है, तो ध्यान रखो कि इसको सॉल्व किया 16,633 आ गया, इसको सॉल्व किया 17,465 आ गया, दोनों को ऐड कर दोगे चौंतीस हजार अंठानवे रुपए आपका आ गया है रेंट फ्री एकोमोडेशन की वैल्यू। ठीक है, ध्यान रखोगे सभी लोग, चौंतीस हजार अंठानवे रुपए आपका आंसर यहां तक आ गया। ठीक है, यहां तक अगर किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है तो वो पूछ सकता है। ठीक है, आप मैसेज बॉक्स में फटाफट कमेंट करते रहो और ध्यान रखो जिसको क्लास नहीं मिल पा रही रेगुलर वो टेलीग्राम का अपना चैनल ज्वाइन कर ले और अपने क्लास का आनंद उठाए। ठीक है, आ जाते हैं हम लोग थर्ड केस पर। यहां पर देखो कहता है कि पॉपुलेशन अभी हमारी कितनी है, वो लिखता है पॉपुलेशन not exceeding 10 lakh. ठीक है, तो ध्यान रखो ओल्ड प्रोविजन में जब 10 लाख से पॉपुलेशन नहीं एक्सीड कर रही थी 7.5% ऑफ सैलरी था। ठीक है, तो 5 महीने के लिए प्रोविजन अप्लीकेबल है, 3,99,200 सैलरी है आपकी, इसका 7.5% इंटू 5 महीने के लिए। ठीक है, तो ये 12,475 आ गया।
फिर 399 200 का 5% नए प्रोविजन में आ गया है, फिर 7 मंथ के लिए ग्यारह हजार छह सौ तिरालीस, दोनों को ऐड कर दिए चौबीस हजार एक सौ अट्ठारह रुपए, ये आपका आर एफ ए का वैल्यू आ गया। तो तीनों इस पूरे प्रोविजन को आपको बेटा बहुत कायदे से पढ़ना, इसमें कोई किसी तरह की लापरवाही आपकी बर्दाश्त नहीं होगी, ठीक है। तो सभी लोग इसको आराम से नोट कर लीजिए और ध्यान रखिएगा जो मैं पिछले में बोला था गलत है, गलत नहीं है, ये रेक्टिफाइड प्रोविजन है, नए प्रोविजन के साथ आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। फिर हम लोग आ गए 10 पर, ध्यान रखोगे क्वेश्चन नंबर 10 पर आ जाए सब लोग। मनोज अपॉइंट किए गए मुंबई में, 50 दिन होटल में रहते हैं, इसके बाद शिफ्ट होते हैं जो घर उनको एम्प्लॉय ने प्रोवाइड कराया था। From the following information compute the taxable value of perquisite stay in hotel. तो आपको परक्विजिट की वैल्यू फाइंड आउट करनी जब वो इस, कहाँ स्टे किए थे होटल में। तो देखोगे वैल्यू ऑफ टैक्सेबल परक्विजिट में least of the following is exempt. यहां पर देखो सभी चीजें उसने निकाल के दिया है। कहता है कि रूम रेंट 2000 रुपए है, है ना, एक्सपेंस पेड और पेबल बाय एम्प्लॉय 50 दिन रहता है, 2000 के रेट से कितना हो गया बेटा ये 1 लाख, ठीक है। फिर 24% ऑफ सैलरी फॉर 50 डेज निकालोगे, 50 दिन वो रहता है तो सैलरी 7,30,000 की थी, 50 दिन की निकालोगे fifty by three sixty five into चौबीस परसेंट है, चौबीस बटे सौ, तो 24,000 आ गया। ध्यान रखेंगे दोनों में से कम क्या है, 24,000 है, ठीक है। फिर वो कहता है कि वो एम्प्लॉयर्स, एम्प्लॉय से अपने दो सौ रुपए पर डे रिकवर कर लेता है। दो सौ रुपए अगर आप रिकवर करते हो, 50 दिन का कितना हो जाएगा बेटा, 10,000 रुपए हो जाएगा। तो जो आप रिकवर किए हो अपने एम्प्लॉय से उसको आप माइनस कर दोगे तो टैक्सेबल वैल्यू ऑफ परक्विजिट यहाँ कितना आ जाएगा, 14,000। इस बात को आप नोट कर लीजिए, ठीक है। आराम से यहां तक सब लोग नोट कर लें, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
आ जाएंगे फिर हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन में। यहां पर देखिए कार के प्रोविजन को एक्सप्रेस किया गया है, ठीक है। तो सभी को मैंने पढ़ा रखा है कार का प्रोविजन क्या है सैलरी के चैप्टर में, ठीक है। तो देखेंगे compute the value of purchase of motor car provided to the employee and owned by the employer in the following case. तीन केस, चार केस है इसमें। पहला केस देखोगे लार्ज कार है, दूसरे केस में भी लार्ज कार है। अब दोनों में आइए अंतर समझते हैं हम लोग। पहले में लार्ज कार है, all expense borne by the employer which are rupees one lakh. सारा खर्चा जो है वो कौन बॉर्न कर रहा है, एम्प्लॉयर बॉर्न कर रहा है। एक्चुअल खर्चा जो है हमारा कितने का है, एक लाख का है, ध्यान रखोगे। फिर कॉस्ट ऑफ कार की जब बात करोगे पांच लाख है। Car is solely use for private purpose of the employee, car को केवल प्राइवेट पर्पज के लिए एम्प्लॉय यूज कर रहा है। तो ध्यान रखो जब प्राइवेट पर्पज के लिए यूज करता है तो मैंने आपको प्रोविजन पढ़ा रखा है। क्या प्रोविजन पढ़ाया है, क्या पढ़ाया बेटा, actual amount for running and maintenance plus ten percent cost of car या डेप्रीसिएशन प्लस ड्राइवर की सैलरी। यहां ड्राइवर की सैलरी है नहीं, टेन परसेंट डेप्रीसिएशन देखोगे पांच लाख का दस परसेंट पचास हजार, तो वैल्यू ऑफ टैक्सेबल परचेज कितना आ गया आपका पहले केस में, एक लाख पचास हजार। ठीक है, सभी बच्चे इसको आराम से नोट कर लेंगे। फिर दूसरे में आओगे लार्ज कार है, लिखा है mean for both private and official all expense borne by the employer. ठीक है, तो सारा खर्चा कौन बियर कर रहा है, एम्प्लॉयर बियर कर रहा है। कार कैसे यूज हो रही है, मिक्स यूज हो रही है, तो जब मिक्स यूज होगी तो बड़ी कार होगी तो चौबीस सौ रुपए इंटू बारह कर दोगे, अट्ठाईस हजार आठ सौ रुपए आपका वैल्यू ऑफ टैक्सेबल परचेज आ जाएगा। ठीक है, ड्राइवर है नहीं, नहीं ड्राइवर की सैलरी को आप इसमें ऐड कर देते। ठीक है, इसी के साथ हम लोग अपने केस नंबर थर्ड पर आ जाते हैं। प्रॉब्लम नंबर सी पर स्मॉल कार है, दोनों यूज के लिए है, प्राइवेट और लिखा है ना मिक्स यूज है, प्लस ड्राइवर भी है यहाँ पर। तो वैल्यू ऑफ टैक्सेबल परचेज आप यहाँ निकालोगे अट्ठारह सौ रुपए छोटी कार का हो जाएगा, क्योंकि खर्चा कौन बियर कर रहा है, प्राइवेट वाला खुद। ठीक है, फिर ड्राइवर भी है, सॉफर का मतलब क्या है, ड्राइवर नौ सौ रुपए, तो टोटल कितना आ गया बेटा सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ इंटू बारह कर दोगे बत्तीस हजार चार सौ रुपए हमारा रेंट फ्री, सॉरी हमारे कार का वैल्यूएशन हो गया है। कहां पर, केस नंबर थर्ड में। तो सभी लोग इसको फटाफट नोट कर लेंगे, कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम है नहीं बहुत ही आपके लिए।
फिर आ जाएंगे हम लोग डी पर, लार्ज कार है। आज ये देखते हैं लास्ट में बड़ी कार है, both official and private purpose, private expense कौन बियर कर रहा है, एम्प्लॉय खुद बियर कर रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखोगे लार्ज कार है, एक्सपेंस कौन से बियर कर रहा है, वो प्राइवेट वाले एम्प्लॉय, ठीक है ना। तो नौ सौ रुपए भाई बड़ी कार का, बारह महीने कितना हो गया बेटा, दस हजार आठ सौ इसका वैल्यू ऑफ टैक्सेबल परचेज आ गया है। यहां तक आप लोग इसको नोट कर लेंगे, ठीक है, सभी लोग यहां तक नोट कर लीजिए। फिर लास्ट क्वेश्चन में बता रहा हूं आपको, इसके बाद ट्वेल्व, एक कंपनी है, the company has given mister Ravi a housing loan, पांच लाख रुपए रवि को हाउसिंग लोन में दे रही है एक दस दो हजार तेईस को, छह परसेंट इंटरेस्ट पर एनम है। Entire loan outstanding until the date of end of financial year, compute कर रहा है taxable amount of interest for the assessment year चौबीस पच्चीस, assuming interest on housing loan charge by the State Bank of India ten percent per annum. ध्यान दो, हमने प्रोविजन इसमें आपको बताया था कि क्या करना है ऐसे केस में एक अप्रैल दो हजार तेईस चौबीस का इंटरेस्ट रेट चेंज करना है किसका, एसबीआई का, जो कि कितना है दस परसेंट है ना। उसका एम्प्लॉय पांच लाख उसको दे रहा है, दस परसेंट पर छह महीने के लिए इसकी वैल्यू कितनी आ रही थी इंटरेस्ट की, पच्चीस हजार रुपए, बट उसने उसको दिया छह परसेंट पर, ठीक है ना, छह महीने के लिए, तो पंद्रह हजार रुपए आया कि नहीं इंटरेस्ट का वैल्यू। अगर वो बैंक एसबीआई बैंक से लिया होता तो उसका इंटरेस्ट कितना पड़ता, पच्चीस, बट उसके एम्प्लॉयर ने उसको क्या कर दिया, पंद्रह में दे दिया। तो ध्यान रखो उसको दस हजार रुपए का यहां पर प्रॉफिट हो गया। जो दस हजार रुपए का प्रॉफिट हो रहा है वो क्या हो जाएगा, वैल्यू ऑफ टैक्सेबल परचेजेस हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखो एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को कुछ भी देगा, सबका सब सैलरी में टैक्स लगेगा, ठीक है। तो इसको आपको ध्यान रखना है, इसको आप यहां तक आराम से नोट कर लीजिए, सभी लोग यहां तक नोट कर लें। इसके आगे की बात जो होगी, ठीक है, अभी क्या करेंगे हम लोग यहां तक सॉल्व कर लेंगे। बहुत सारे नए प्रोविजन आ गए हैं, ठीक है, तो आराम से आप क्वेश्चन को लगाओगे, ठीक है। अच्छा, ऑनलाइन वाले बच्चे परेशान है कि और क्लास चालू हो गई, बेटा अभी बच्चे बहुत कमा रहे हैं सब जगह, तो अभी आपकी थ्योरी क्लास चालू नहीं हो पाई है। जैसे ही चालू होगी आपको फटाफट क्लास मिलेगी, आप बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, थोड़ा सा सब्र बनाए रखें, ठीक है। चलिए इसी के साथ आपको टाटा बाय बाय।